हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. I hope you all are fine and safe. आपको आइडिया तो हो गया होगा कि हमारी आज की वीडियो का टॉपिक क्या है। तो जी आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है how to make colourful eyeliner in just 1 minute. सबसे पहले तो अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो kindly do subscribe my channel. ये बात तो सच है कि हम हर कलर का लाइनर नहीं ले सकते हैं, ले भी लें तो समटाइम्स ऐसा होता है कि हम लोगों को जल्दी में मिलता नहीं है। तो जो ये ट्रिक है ना, आप सब लोगों के बहुत काम आने वाला है और ये हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला है। सबसे मज़े की बात तो ये है कि it's very easy to make और ये आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लेगा और हर कलर के साथ आप मैच कर सकते हो। सिर्फ दो चीज़ें चाहिए हमें। सबसे पहले तो कोई अच्छी सी आई शेड पैलेट। जो पैलेट ले रही हूँ वो स्पॉट लाइट है यू कैन बी की। ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर की थी और ये बहुत अच्छी है। सभी शेड इसके बहुत पिगमेंटेड हैं सिवाय एक दो के। तो मेरी तरफ से ये हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है। मैं आपको कुछ शेड्स के स्वैच करके दिखा रही हूँ जिससे आपको भी आइडिया हो जाएगा कि ये कैसी पैलेट है और आपको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, इससे आपको आइडिया हो जाएगा। येलो वाली की दिखने में पिगमेंट लग रही है बट एक्चुअली में नहीं है, आपको आगे जाके ये नज़र भी आ जाएगा। So that's it for the review of palette. वापस हम हैक की तरफ आते हैं। आप कोई भी पैलेट यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास है, बस ये कि उसकी पिगमेंटेशन अच्छी होनी चाहिए। सेकंड जो प्रोडक्ट हमें चाहिए वो मेकअप रिमूवर है। मेकअप रिमूवर आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, मैं गार्नियर का यूज़ कर रही हूँ एंड ट्रस्ट मी, गार्नियर का मेकअप रिमूवर बहुत अच्छा है, बहुत ईजिली मेकअप रिमूव करता है, हमारी स्किन को क्लीन करता है और सेंसिटिव स्किन वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं। So with the help of both products मैंने यू कैन बी की पैलेट से ही पिंक कलर का शेड लिया और मैंने अपनी आइज़ पर अप्लाई किया। आपको मैं दिखाती हूँ कि मैंने ये किस तरह बनाया था। With the help of angle brush मैंने लाइनर को अप्लाई किया। आप लोग लाइनर ब्रश भी यूज़ कर सकते हो। And just look at this, कितना पिगमेंटेड है यार, और वाटर प्रूफ भी होगा ये। इस तरह आप लोग इजी हो, आप लोग उस तरह कर लो। मैं जल्दी में बस बनाना चाह रही थी तो मैंने इसके होल से ही जो है इसको वेट कर लिया थोड़ा सा ब्रश, और जोन सा भी शेड आप लोगों को लाइनर का चाहिए आप लोगों ने जस्ट उसके ऊपर उसको हल्के से बहुत लाइटली रब करना है और बिल्कुल देखें पतली सी लाइन लग रही है। पहले ब्रश मैंने दूसरा यूज़ किया था इसलिए जो पर्पल शेड है वो थोड़ा मोटा सा लग गया था। अगेन मैं आपको दूसरा भी कोई कलर करके दिखा देती हूँ। मैंने दोबारा होल से ही जो है उसको वेट किया ब्रश को। जब भी दूसरा शेड आप लोग अप्लाई करने लगो आप लोग ब्रश को पहले क्लीन कर लो कि आप लोगों को मेरे हाथ के अंदर वाली साइड से आइडिया हो रहा होगा कि मैं कितना मैसी कर रही थी। तो जी येलो शेड की इतनी पिगमेंटेशन लाइनर में तो नहीं आई है, और मैंने सेपरेट से इसको अपनी आइज़ पर भी अप्लाई करके देखा था इस शेड को, तो इतनी पिगमेंटेशन नहीं थी। So that's it for today. I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।